तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे आज understanding india के पेपर के बारे में, ठीक है। तो देखिए semester 1 में एक पेपर होता है सीसी पेपर 2। सीसी का फुल फॉर्म होता है कॉमन कोर्स, ठीक है। सीसी पेपर 2, इसमें आपको understanding india यानी कि भारत के बारे में आप कितनी चीज़ें जानते हैं इस पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। तो उसी का सिलेबस जानने वाले हैं। देखिए अब झारखंड के जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे आप ranchi_university की बात करें, चाहे bbmku की बात करें, चाहे विनोबा भावे, चाहे skmu, चाहे एनपीयू, चाहे कोल्हन यूनिवर्सिटी, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, आपके सभी में ये आपका पेपर सेम होता है, ठीक है। अब देखिए तो ये पेपर जो होता है सभी में, सभी यूनिवर्सिटियों में 100 मार्क्स का होता है और इसमें 3 घंटा समय दिया जाता है और पास करने के लिए इस पेपर में आपको 40 नंबर लाने होते हैं, ठीक है, 40 अंक लाने होते हैं understanding india के पेपर में। सभी के लिए सिलेबस सेम है, सभी यूनिवर्सिटियों के लिए। अब देख लेते हैं तो आपको जो है पहले यहाँ पे किसी किसी में क्या होता है कि understanding india का पूरा का पूरा पेपर आपका 100 का 100 ऑब्जेक्टिव पूछ लेता है, ठीक है। जैसे कि, अ, bbmku में 100 का 100 ऑब्जेक्टिव पूछ लेता है। विनोबा भावे की बात करें तो ये ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों पूछते हैं। ranchi_university की बात करें तो ये ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों पूछते हैं। skmu का अभी तक, अ, पता नहीं है, लेकिन जब एग्ज़ाम होगा तब पता चल जाएगा। तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं, आप, अ, जिस भी यूनिवर्सिटी से हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव आएगा bbmku है तो, और अगर आप रांची या विनोबा भावे हैं या फिर skmu हैं तो देख लीजिए, skmu का पता नहीं, लेकिन विनोबा भावे और ranchi_university का पहले ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों आएगा। इसमें 10 ऑब्जेक्टिव आएंगे। One will be question number 1 will be very short answer type question, ठीक है। इसमें आपको 1 मार्क ईच क्वेश्चन, टोटल होंगे 10 क्वेश्चन, यानी कि 10 ऑब्जेक्टिव आएंगे। फिर आपके दो पाँच पाँच मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, यानी कि 20 नंबर हो गया क्वेश्चन नंबर 1, आपके 10 ऑब्जेक्टिव रहेंगे इसमें। क्वेश्चन नंबर 2 5 मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर 3 5 मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा, यानी कि टोटल आपके यहाँ पे 30 क्वेश्चन हो जाते हैं क्वेश्चन नंबर 3 तक। क्वेश्चन नंबर 4 में आपके टोटल, अ, 6 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से किन्हीं 4 को बनाना होगा और प्रत्येक क्वेश्चन आपका 20 मार्क्स का होगा, ठीक है। और 20 अंकों वाले 4 क्वेश्चन का आप आंसर करेंगे, 6 में से 4 बनाने होंगे और उसमें से प्रत्येक का आंसर 20 अंकों वाले क्वेश्चन का आंसर आप 500 शब्दों से अधिक नहीं करेंगे, ठीक है। ये आपका वर्ड लिमिट है। तो चलिए देखते हैं, आपको यहाँ पे 1 अंकों वाले 10, 5 अंकों वाले 2 और 20 अंकों वाले 4 प्रश्नों को सॉल्व करना होगा, ठीक है। अब देख लेते हैं तो इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएंगी। understanding india में सबसे पहला चीज़ पूछा जाएगा आपका course objective and learning outcome. यहाँ पे देखिए आपके 4 या 5 चैप्टर हैं। पहला है यूनिट 1, इसको आप चैप्टर 1 समझिएगा। इसमें आपको इंट्रोड्यूसिंग इंडिया के बारे में पढ़ना होगा, ठीक है। इंट्रो इंट्रोड्यूसिंग इंडिया यानी कि भारत का परिचय। इसमें आपको द लैंड ऑफ इंडिया यानी कि भारत की भूमि के ज्योग्राफिकल के बारे में जानना होगा, ठीक है। भारत का इतिहास जानना होगा आपको, एनवायरनमेंट के बारे में जानना होगा, भौतिक अवस्था क्या है, ठीक है।
उसके बाद देखते हैं the people of India, Bharat की आपको जनसंख्या में लोग कैसे हैं, ठीक है, प्रवास, इंडो आर्यन स्पीकिंग पीपल, ठीक है, भाषा, फिर आपको यहाँ पे पर्सियन, द ग्रीक, ग्रीक के बारे में जानना होगा, कुषाण वंश के बारे में, मतलब कि भारत का इतिहास, अरब, तुर्क, मंगोल साम्राज्य, ठीक है, आपने पढ़ा होगा, इन सब के बारे में पूछा जाएगा। फिर their contribution to the making of Indian history culture, ठीक है, तो इंडियन हिस्ट्री कल्चर से भी आपके क्वेश्चन रहेंगे इन सभी से। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको इसमें ये भी पूछा जाएगा the name of our country, ठीक है, जैसे कि हम लोग जम्बू द्वीप के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, फिर सिंधु इंडस के नाम से भी जानते हैं, इंडस हिंदी में आ, कैसे पड़ा भारत का नाम, ये सब चीज़ें के बारे में क्वेश्चन आएगा। आगे देखते हैं तो अब है आपका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ इंडिया। इसमें आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ इंडिया के बारे में पूछा जाएगा कि इंडिया के इतिहास कैसा रहा, ठीक है, इंडिया's फ्रीडम, आज़ादी कैसे मिली इंडिया के, उससे क्वेश्चन रहेंगे, struggle, history, value and ideals, आंदोलन जितने हैं उन सबसे क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं तो अगला है चैप्टर टू यानी कि यूनिट टू। इसमें आपको the knowledge of system of India, Bharat में आपको शैक्षणिक क्या बोलेंगे, द नॉलेज, ज्ञान और सिद्धांत के ऊपर क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आपका ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम, जैसे कि गुरुकुल में पहले शिक्षा दिया जाता था, ठीक है, पाठशाला, टोल्स, फिर है आपका मकतब, मदरसा, इन सब के बारे में क्वेश्चन रहेंगे। फिर है आपका दो नंबर में कि beginning of modern education, British साम्राज्य के बारे में क्वेश्चन रहेगा, उनके राजनीति के बारे में क्वेश्चन रहेगा। फिर expansion of higher and technical education से क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट है आपका rule and obligations of teachers in national development और एजुकेशन पॉलिसी गवर्नमेंट 1986 और 2022, जो भारतीय शिक्षा नीति है उन्नीस सौ छियासी और 2020 नई आई है, इन दोनों से क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, यूनिट टू में। अब देखते हैं चैप्टर थ्री में आपको किस किस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब कि यहाँ पे सब ये पढ़ना है। भारतीय अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें कि गोल्स एंड पॉलिसीज, भारत का जीडीपी वगैरह पढ़ना है, ठीक है। पोस्ट इंडिपेंडेंट यानी कि आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद पॉलिटिक्स पढ़ना होगा, नेशनल डेवलपमेंट पढ़ना होगा, ठीक है। फिर आपको फीचर्स एंड नेशनल डेवलपमेंट पढ़ना होगा, इसमें आपको social justice and economic equality पढ़ना होगा, ठीक है। बी नंबर में देखिए तो बी नंबर में आपको goals and policies and national development during twenty first century, इससे क्वेश्चन रहेंगे। तीसरा है आपका Indian economy through the age, agriculture, इंडस्ट्री एंड ट्रेड, इससे क्वेश्चन रहेंगे। चौथा है आपका directive principle and fundamental rights and duties, मौलिक अधिकार मौलिक कर्तव्य, इससे क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं तो आपके चौथा यूनिट है, इसमें आपको जो है the making of contemporary India, यानी कि समकालीन भारत का आ, बनना बोल सकते हैं या समकालीन भारत का निर्माण, ठीक है, इससे क्वेश्चन रहेंगे। इसमें आपको अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस का जो इतिहास रहा भारत का स्वतंत्रता इतिहास, उसके बारे में पूछा जाएगा। फिर इसमें है आपका the making of the Indian constitution, Bharat का संविधान कैसे बना, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ और राइट्स, मौलिक अधिकार मौलिक कर्तव्य, इससे क्वेश्चन रहेंगे। फिर इंडियाज़ फॉरेन पॉलिसी क्या है, भारत की विदेश नीति क्या है, ठीक है, इससे क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट है आपका secular constitutional soul of a citizen in democratic India, इससे क्वेश्चन रहेंगे। फिर है आपका फॉर्मेशन ऑफ झारखंड, देखिए झारखंड से भी क्वेश्चन रहेंगे कि झारखंड का निर्माण कैसे हुआ, ठीक है, बिरसा मुंडा से दो कानून इतने जितने भी हैं, जयपाल सिंह मुंडा, इनसे क्वेश्चन रहेंगे। और झारखंड के फेमस स्थान, राजधानी रांची, उपराजधानी कितने, राजधानी में कितने ज़िले हैं, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन रहेंगे। पंचायती राज से क्वेश्चन रहेंगे, Panchayati Raj in India with special reference to Jharkhand, ठीक है। तो इस तरह से आपकी अंडरस्टैंडिंग इंडिया में क्वेश्चन रहेंगे भारत से और झारखंड से। यहाँ पे कुछ बुक सजेशन दिए गए हैं, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं। बाकी मैंने previous year question paper upload कर दिया है अंडरस्टैंडिंग इंडिया का, कि देख लीजिए। ऑब्जेक्टिव वाला भी अपलोड कर दिया है, ठीक है, और सब्जेक्टिव भी अपलोड कर दिया है। और सभी का यूनिवर्सिटी का सेम क्वेश्चन रहेगा। हाँ, किसी में ऑब्जेक्टिव आता है, किसी में सब्जेक्टिव। bbmku में ऑब्जेक्टिव आता है एक सौ मार्क्स का, विनोबा भावे में सब्जेक्टिव आता है, ranchi_university में सब्जेक्टिव आता है, ठीक है। और अभी जितने भी यूनिवर्सिटी हैं, other university, S K M U, kolhan_university, उन सब का एग्जाम होते जाएगा और मैं बताते जाऊंगा, ठीक है। तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए। इसके बाद आपका जो ते-, तीसरा पेपर है, जिसको हम लोग बोलते हैं योगा एजुकेशन, ठीक है, योगा एजुकेशन IRC पेपर है, फिर आपका MJ पेपर है, IBS है, इन सभी के आपको यहाँ पे वीडियो और notes, previous year question paper, syllabus सब कुछ अवेलेबल करा दिया गया है इस चैनल में। तो सब्सक्राइब कर लें, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट में रहेंगे। बाकी ऑल द बेस्ट। PDF का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से अपना PDF भी डाउनलोड कर लीजिएगा और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट में पूछ दीजिएगा, ठीक है। जब भी मुझे समय मिलेगा आपके कमेंट का आंसर दे दूंगा। बाय।